अब Sanjeev Srivastava का नंबर है। संजीव, आपसे भी पूछूं आप क्यों मुस्कुरा रहे थे <laughs> या सीधा आपका प्रिडिक्शन दिखा के उस पर आ जाऊं? संजीव।
मेरा तो मैं तो इसलिए मुस्कुरा रहा हूं कि मेरा बड़ा मन हो रहा है कहने का कि मैं लिंडन जॉनसन हूं। <laughs> और अब मैं पूरी तरह से कंफ्यूज हो चुका हूं <laughs> तीन जनों की बातें सुन के। जो भाई तीनों की बातों में बहुत जबरदस्त तर्क है और चूंकि सबसे आखिर में आशुतोष को सुना है तो सबसे ज्यादा बातें भी एकदम से उनकी ध्यान आ रही है और मैं बिल्कुल मोटा मोटा सहमत हूं जो बातें उन्होंने रेखांकित की। और उसमें सबसे बड़ी बात वही है कि कितनी सीटों पे वन टू वन कंटेस्ट होगा। सारा 2024 का निचोड़ जो है आज की तारीख में वो 2024 में कितनी सीट्स पे bjp के सामने एक कैंडिडेट होगा। अब ये तो तय हो गया कि अब थोड़ा ट्विस्टेड एग्जाम्पल है लेकिन कर्नाटक में तय हो गया कि bjp के सामने एक कैंडिडेट होगा।
हाँ। हाँ।
भाई जेडीएस bjp कॉम्बिनेशन होगी और सामने congress होगी। और अब तक के कन्वेंशनल विजडम ये था कि विधानसभा में congress जीती है तो कर्नाटका के इस बार के रिजल्ट्स में सबको ध्यान रहे कि पिछली बार bjp ने काफी सीट्स वहां जीती थी, इस बार क्या वो परफॉर्मेंस रिपीट कर पाएंगे। मुझे लगता है जेडीएस के जुड़ जाने, bjp के जुड़ जाने के बाद bjp को कुछ लाभ होगा, वो का लिखा वोट्स का, जो कुमार स्वामी की पैठ है कुछ इलाकों में, हसन ओल्ड मैसूर रीजन में, लेकिन at the same time anti BJP vote भी बिल्कुल कंसोलिडेट हो जाएगा, एक जगह हो जाएगा। तो बहुत दिलचस्प हो गया ना कर्नाटक का इलेक्शन कि क्या होगा अब वहां पे, कितना फर्क पड़ रहा है, नहीं पड़ रहा है। तो मेरे ख्याल से बहुत फर्क नहीं पड़ेगा, कंटेस्ट तगड़ा होगा और शायद bjp पिछली बार के मुकाबले सीट्स नहीं रिपीट कर पाए। बावजूद इसके कि विधानसभा चुनावों के दौरान जब घूम रहे थे तो मूड लोकसभा के अंदर मतदाताओं का था कि हम मोदी जी के साथ रहेंगे। सो कई की स्टेट्स हैं। अब मैं सबसे बड़ी की स्टेट बिहार को मानता हूं कि ये जो जातिगत सेंसस की बात चल रही है, जो जो हिंदुत्व का तोड़ कास्ट बेस्ड politics होगी एंटी इनकम्बेंसी के अलावा महंगाई बेरोजगारी, उसका सबसे बड़ी लेबोरेटरी बिहार होने वाली है कि बिहार में क्या होगा, क्योंकि बिहार में सारी फोर्सेस वो जातिगत समीकरणों वाली लामबंद है bjp के हिंदुत्व के कार्ड के सामने और सो कॉल्ड विकास के कार्ड के सामने।
हम्म।
सो ये दो तीन स्टेट्स, अब महाराष्ट्र को मैं सडनली उतना क्रूशियल इसलिए नहीं मान रहा कि मैं खुद कंफ्यूज हूं कि महाराष्ट्र में हो क्या रहा है।
हम्म।
तो की स्टेट्स हैं, बट अल्टीमेटली यही फैक्टर इंपॉर्टेंट होगा। साढ़े तीन सौ तो मेरे ख्याल से बहुत ऑप्टिमिस्टिक फिगर है, हो भी सकता है, लेकिन कितनी सीट्स, मेरे ख्याल से ढाई सौ सीट्स पे भी अगर वन टू वन होता है तो भी मैं मुकाबले को बहुत दिलचस्प मानूंगा। और इसलिए मेरे प्रिडिक्शन मैंने कहा था अभी अनिश्चित है। अब निज्जर की तरह दाऊद इब्राहिम को कुछ हो जाए चुनाव से पहले तो अगेन समीकरण बदलते हैं, कोई उस तरह की एक्स फैक्टर चीज होती है तो हमें मालूम नहीं, you know. इसलिए ये जो सितंबर में हम मेरे ख्याल से चौथी पांचवी बार डिस्कस कर रहे हैं कि 24 में क्या होगा पिछले दो महीने में, तीन महीने में, तो ये इतना एक फ्लूइड और फ्लक्स का मूवमेंट है ना।
हम्म। हाँ।
लेकिन दूसरी चीज जिससे मैं आशुतोष की बिल्कुल सहमत हूं चंद्रयान का या जी ट्वेंटी का और महिला रिजर्वेशन बिल का तो उल्टा असर पड़ने वाला है, क्योंकि वो तो मालूम है कि वो तो आज का आज का जुमला है जो 20 साल बाद जो मतलब आज आपने चेक इश्यू किया है पोस्ट डेटेड जो 15 साल बाद भुनाया जाने वाला है, तो उसका कैसे उसका कैसे कितना इंपैक्ट होगा। So ultimately it will be a test of कि कितनी बड़ी संख्या में अभी भी लोग उस सोच के हैं कि मोदी का कोई विकल्प नहीं है, वही देश के लिए बेस्ट ऑल्टरनेटिव है, सामने कोई जना हमको उनके मुकाबले का नहीं दिख रहा है और इसलिए मोदी देश आगे बढ़ा रहे हैं, चाहे हिंदुत्व के नाम पे, चाहे विकास के नाम पे, चाहे दुनिया की साख के मामले में, चाहे वॉट एवर, तो हम तो मोदी के साथ रहने वाले हैं।
हम्म। हम्म।
या ये दूसरी सारी बातें हावी हो जाती हैं कि भाई ये तो बहुत पोलराइजिंग है, देश में समस्याएं बढ़ रही हैं, गरीबी बढ़ रही है, अनएम्प्लॉयमेंट बढ़ रहा है और हमें विकल्प देखना है, और उसके कई कारण बनेंगे। सो सो अभी कहना मुश्किल है, लेकिन चुनाव कांटे का है। और आप मेरे से अगला प्रश्न पूछे उससे पहले मैं ये भी कह दूं कि दिल्ली यूनिवर्सिटी चुनाव को बहुत ज्यादा राष्ट्रीय इलेक्शन के आउटकम से जोड़ के मैं नहीं देखता, क्योंकि वो बहुत लोकलाइज्ड इलेक्शन होता है और बहुत हॉटली फियर्सली कंटेस्टेड होता है, बिल्कुल लोकल मुद्दे पे यूनिवर्सिटी के यूनिवर्सिटी के इश्यूज, तो थोड़ा बहुत फर्क पड़ता है, बाकी वो आ, बिल्कुल कॉलेज और यूनिवर्सिटी के मुद्दे हावी रहते हैं। तो 2024 पे मेरा लगातार पिछले दो तीन महीने से आपके शो पे यही कहा है मैंने हाँ। कि चुनाव खुला हुआ है, जैसे जैसे स्थिति बदलेंगी या डेवलपमेंट्स होंगे उसके हिसाब से हम किसी निष्कर्ष पर पहुंच पाएंगे। और अगेन आशुतोष ने कहा दिसंबर आखिर में वो खुल के कह पाएंगे, दिसंबर आखिर में इसलिए खुल के कह पाएंगे विधानसभा चुनाव के नतीजे आ जाएंगे। अगर सब जगह congress bjp जीत गई मध्य प्रदेश में भी तमाम आकलन के बावजूद, तो फिर उसका असर पड़ेगा ना हमारे आकलन पे।
हम्म।
और अगर वो हार गई और कहीं राजस्थान भी congress ने निकाल ली तो उसका भी असर पड़ेगा ना हमारे सोच पे।
जाहिर है, जाहिर है।
दूसरी बात यह है कि bjp पीक कर चुकी है, कुछ भी कर ले, एमपी राजस्थान इन सब में कैसे नियर 100 परसेंट सीट्स रिपीट करेंगे लोकसभा में, और बाकी जगह कहां बढ़ रही है, दक्षिण में पूरा पत्ता साफ हो रहा है, कर्नाटक को थोड़ा बहुत छोड़ दें तो, तो कहां है सीट्स बढ़ कहां रही हैं, तो 303 तो भूल ही जाइए या उसके ऊपर।
हम्म।
इसलिए अब कोई bjp की सीट्स की बात ही नहीं कर रहा किसी वोटर सर्वे में, सब एनडीए की सीट्स गिनाने लग गए कि 310 हो रही है, 320 हो रही है, 315 हो रही है, कि क्या हो रही है, 330 हो रही है।
हाँ।
bjp की सीट का आप कोई फिक्र नहीं देता, अगर आप देखिए अगर <laughs> ध्यान से तो उसका आंकड़ा आपने भी नहीं दिया आज कोई।
हाँ। हाँ, ओके।